हरिओम। रेडियो खांची 90.4 FM हम सबका रेडियो में आपका स्वागत है। मैं मनोज सोनी, अतिथि शिक्षक, योग विभाग, रांची विश्वविद्यालय, रांची से हूँ। आज हम चर्चा कर रहे हैं महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग दर्शन, जो चार पदों में विभक्त है, समाधिपाद, साधनापाद, विभूतिपाद और कैवल्यपाद। साधनापाद के सूत्र नंबर 49 से लेकर 53 तक प्राणायाम का वर्णन किया है। यह प्राणायाम अष्टांग योग के अंतर्गत चौथा अंग है। प्राणायाम का वर्णन योग विभाग के विद्यार्थी एमए और एमएससी के लिए है। जिस प्रकार योग शब्द का व्यापक अर्थ है, उसी प्रकार प्राण का भी है। प्राण का अर्थ श्वास, जीवन, चैतन्य, वायु, ऊर्जा या शक्ति से है। शरीर के विपरीत आत्मा अर्थ भी यह सूचित करता है। साधारणतः जीवन संबंधी अति आवश्यक प्राणवायु के लिए इस शब्द का बहुवचनात्मक प्रयोग होता है। आयाम का अर्थ है लंबाई, विस्तार या प्रतिरोध। इस प्रकार प्राणायाम शब्द का अर्थ श्वासों की व्याप्ति, विस्तार एवं नियंत्रण से है। श्वासों के सभी प्रकार के कार्य संपादन पर यह नियंत्रण होता है। जैसे श्वास, जो हम श्वास लेते हैं, वायु से फेफड़ों को भरते हैं, उसको हम बोलते हैं पूरक। जब हम श्वास को बाहर निकालते हैं तो उसे बोलते हैं प्रश्वास और रेचक भी कहते हैं। जब हम श्वासों की रोकथाम करते हैं, चाहे हम अंतः अंदर श्वास को रोकें या बाहर श्वास को रोकें, जब हम श्वास को अंदर रोकते हैं तो उसे अंतः कुंभक कहते हैं, श्वास को बाहर रोकते हैं तो उसे वह कुंभक कहते हैं। कहने का आशय यह है कि प्राणायाम में तीन मुख्य अंग हैं, पूरक, रेचक और कुंभक। कुंभ का अर्थ है घड़ा, सागर या सुराही। घड़ा पूर्णतः वायु से रिक्त किया जा सकता है और पूरी तरह से पानी से भरा जा सकता है अथवा सारा पानी निकाल दिया जा सकता है और पूर्णतः वायु से भरा जा सकता है। उसी प्रकार कुंभक की भी दो स्थितियां हैं। श्वास विज्ञान की धुरी प्राणायाम है, जिसके चारों ओर जीवन चक्र घूमता है। हठ योग प्रदीपिका में भी अध्याय दूसरे के सोलहवें श्लोक में बताया है कि जिस प्रकार सिंह, हाथी और बाघ को धीरे धीरे और सतर्कता के साथ साधा जाता है, उसी प्रकार प्राण को भी किसी भी शारीरिक शक्ति और क्षमता के अनुसार श्रेणियों में मापन कर धीरे धीरे नियंत्रण में लाया जाना चाहिए। योगी का आयुमान दिनों की गणना से नहीं, परंतु उसके श्वासों की गणना से होता है। इसलिए वह धीरे, गहरे श्वास लेने का उचित सुरबद्ध, लयबद्ध ढंग अपनाता है। ये सुरबद्ध ढंग ही श्वास प्रणाली को सशक्त करते हैं, मज़बूत करते हैं, नाड़ी मंडल को शांत करते हैं और लालसा को कम करते हैं। ज्यों-ज्यों इच्छाएँ, लालसाएँ मिटती जाती हैं, मन मुक्त होने लगता है और एकाग्रता के लिए उपयुक्त साधन बन जाता है। प्राणायाम के लिए गलत अभ्यास से साधक अपने अंदर अनेक रोगों को उत्पन्न कर लेता है, जैसे हिचकी, बात रोग, दमा, खांसी, जुकाम, सर दर्द, आंख और कान में दर्द तथा नाड़ी मंडल का चिड़चिड़ापन को पैदा कर लेता है। धीरे, गहरे, स्थिर और उचित श्वास लेने पर श्वास निकालने की क्रिया सीखने के लिए अधिक समय लगता है। कुंभक करने के पूर्व इस पर पूर्ण अधिकार प्राप्त करना आवश्यक है। जिस प्रकार प्राणवायु द्वारा, यह हम ऐसा कहें कि जिस प्रकार वायु द्वारा राख के आवरण हटाए जाने पर अग्नि प्रज्वलित हो जाती है, उसी प्रकार प्राणायाम के अभ्यास से वासनाओं के मिट जाने पर शरीर के अंदर की दिव्य ज्योति अपनी पूर्ण महिमा के साथ प्रकाशमान हो उठती है। मन को उसके समस्त भ्रम से रिक्त करना ही वास्तव में शुद्ध रेचक है। मैं आत्मा हूँ की अनुभूति ही सही पूरक है और इस दृढ़ विश्वास पर मन का स्थिरीकरण ही उसका एक होना ही कुंभक है। यही वास्तव में शुद्ध प्राणायाम है। इसी को महर्षि पतंजलि जी साधनापाद के उनचासवें सूत्र में कहते हैं, तस्मिन सती श्वास प्रश्वास योर गति विच्छेदा प्राणायाम। प्राणायाम आसन के सिद्ध हो जाने के पश्चात ही किया जाता है। जैसा हमने प्रारंभ में बताया कि प्राणायाम चौथा अंग है। सबसे पहला अंग है यम, नियम, आसन, तत्पश्चात प्राणायाम का नंबर आता है। उस अवस्था में जब हम आसन करते हैं तब आसन सिद्ध हो जाता है, तब प्राणायाम अनायास ही होने लगता है। श्वास और प्रश्वास की गति में विच्छेद उत्पन्न कर देने का नाम ही वास्तव में प्राणायाम है। जो हम सामान्य रूप से श्वास लेते हैं उस श्वास को कुछ मंद और कुछ तेज गति प्रदान कर देना ही प्राणायाम है। श्वास और प्रश्वास की गति का रुक जाना ही प्राणायाम है। सूत्र नंबर पचास में प्राणायाम के भेदों को समझाया जाता है। कहते हैं, वह व्यांतर स्तंभृति देश काल सांख्य विहि परिदृष्टो दीर्घ सूक्ष्म। वह व्यांतर स्तंभृति, यहाँ पर तीन भेद हैं, भाववृत्ति, आभ्यंतर वृत्ति और स्तंभवृत्ति। इन तीनों से देश काल और संख्या द्वारा भली भांति देखा और समझा जाता है। इससे यह सिद्ध होता है इस सूत्र के अनुसार कि प्राणायाम का वर्णन तीन प्रकार से है और उन तीनों प्रकार के ही प्राणायामों को साधक अपने देश, काल और संख्या द्वारा देखता है कि वे किस अवस्था में पहुँच चुका है, किस प्रकार परीक्षा करते करते वे प्राणायाम जैसे जैसे उन्नत होते जाते हैं वैसे ही उनमें लंबाई और हल्कापन बढ़ता हुआ चला जाता है और धीरे धीरे प्राणायाम सिद्ध होने लगता है। पहली चर्चा भाववृत्ति। जब भाववृत्ति क्या है? जब प्राणवायु को शरीर से बाहर निकालकर बाहर ही जितने काल तक सुखपूर्वक रुक सकें रोके रहना और साथ साथ ही हमको यह भी देखते रहना है, इस बात की भी परीक्षा करते रहना है कि बाहर प्राण कहाँ पर ठहरे हैं, कितने समय तक ठहरा हुआ और उतने समय में उस प्राण की स्वाभाविक गति की संख्या कितनी होती है। यह वास्तव में भाववृत्ति प्राणायाम है। इसे रेचक भी कहते हैं। दूसरा है आभ्यंतर वृत्ति अर्थात पूरक। प्राणवायु को भीतर ले जाकर भीतर ही जितने काल तक, जितनी देर तक सुखपूर्वक रुक सकें, हमको घबराहट नहीं होनी चाहिए, सुखपूर्वक रह सकें और वहां पर उसको रोके रहना। साथ साथ ही यह भी देखना है कि आभ्यंतर देश में, अंदर के देश में कहाँ तक जाकर प्राण रुका है, वहां कितने समय तक सुखपूर्वक ठहरता है और उतने समय में प्राण की स्वाभाविक गति की संख्या कितनी होती है। यह आभ्यंतर वृत्ति प्राणायाम है, जिसे हम पूरक प्राणायाम भी कहते हैं। तीसरा है स्तंभवृत्ति, रुक जाना। शरीर के भीतर और बाहर निकलने वाली जो प्राणों की स्वाभाविक गति है उसे प्रयत्न पूर्वक बाहर या भीतर निकालने में या ले जाने का अभ्यास न करके प्राणवायु स्वभाव से बाहर निकला हो या भीतर गया हो, जहां हो वहीं उसकी गति को स्तंभित कर दिया जाए, रोक देना और यह देखते रहना कि प्राण किस देश में रुके हैं, कितने समय तक सुखपूर्वक हम रहते हैं, उस समय में स्वाभाविक गति की संख्या कितनी होती है। यह स्तंभवृत्ति प्राणायाम है। इसे कुंभक प्राणायाम भी कहते हैं। समाधिपाद के चौंतीसवें सूत्र में भी कहा गया है, प्रच्छर्दन विधारणाभ्याम वा प्राणस्य। यहाँ पर मुख्य रूप से प्राण के पांच भेद, प्राण, अपान, समान, उदान और व्यान। प्राण का निवास स्थान हृदय है। अपान का मूलाधार, समान का नाभि बतलाया गया है। पूरक में प्राण समान के नीचे जाकर अपान के साथ मिलता है और रेचक में अपान समान से ऊपर जाकर प्राण से मिलता है। इसलिए कई योगाचार्यों ने प्राणायाम का लक्षण प्राण और अपान का मिलना बताया है। योगी याज्ञवल्क्य ने छठे के दूसरे श्लोक में कहते हैं, प्राणापान समायोग प्राणायाम इति ऋतः, प्राणायाम इति प्रोक्तो रेचक पूरक कुंभकई। अर्थात प्राण और अपान वायु के मिलाने को प्राणायाम कहते हैं। प्राणायाम करने से रेचक, पूरक और कुंभक की क्रिया समझी जाती है। योग वाल्यक में भी छठे अध्याय के तीसरे श्लोक में फिर कहते हैं वर्ण त्रयात्मका हो तो रेचक पूरक कुंभका स एव प्रणवा प्रोक्ता प्राणायामस्य तन्मय। रेचक, पूरक और कुंभक, यह तीनों वर्ण रूप हैं, अर्थात इन तीनों में तीन तीन वर्ण होते हैं, वही यह प्रणव कहा गया है, जिसे हमने ईश्वर में कहा गया था, तस्य वाचक प्रणवा। प्राणायाम प्रणव रूपी है, अर्थात जिस प्रकार ओम में अ, उ, म ये तीन वर्ण हैं, उसी प्रकार रेचक, कुंभक और पूरक तीनों में तीन तीन वर्ण हैं, इसलिए यह तीनों प्रणव ही हैं। पूरक बीज मंत्र अम है, कुंभक का बीज मंत्र उम है और रेचक का बीज मंत्र मम है। अभी हमने तीन प्राणायाम को समझा, भाववृत्ति, आभ्यंतर वृत्ति, स्तंभ वृत्ति, रेचक, पूरक और कुंभक। अब महर्षि पतंजलि जी चौथा प्राणायाम बतला रहे हैं, सूत्र नंबर इक्यावन में कहते हैं, भाव्यांतर विषयाक्षेपी चतुर्थः, बाहर और भीतर के विषयों का पूर्ण रूप से त्याग कर देने पर अपने आप होने वाला ये चौथा प्राणायाम है। शरीर के बाहर और भीतर के जो भी हमारे विषय हैं, उन समस्त विषयों के चिंतन का त्याग कर देने से, अर्थात इस समय प्राण बाहर निकल रहे हैं या भीतर जा रहे हैं अथवा चल रहे हैं या ठहरे हुए हैं, इस जानकारी का पूर्ण रूप से त्याग करके मन को अपने इष्ट चिंतन में लगा देने से देश, काल और संख्या के ज्ञान के बिना ही अपने आप जो प्राणों की गति जिस किसी देश में रुक जाती है, वह चौथा प्राणायाम है। पहली विधि, केवल रेचक द्वारा जहाँ तक जा सकें श्वास को बाहर ले जाएँ बिना रोके हुए, वहाँ से पूरक द्वारा जहाँ तक जा सकें अंदर ले जाएँ, यह एक प्राणायाम हुआ। दूसरा, ओम के मानसिक जप के साथ यह भावना करें कि ओ से श्वास अंदर आ रही है और हम से श्वास बाहर निकल रहा है। इस क्रम में श्वास प्रश्वास द्वारा ओम का मानसिक जप करते रहें, अर्थात वह प्रदेश तथा अभ्यंतर प्रदेश, हृदय, नाभि आदि तक जहाँ तक श्वास जाए, वहाँ तक उसकी गति को दीर्घ काल तक ओम का इस विधि से जप करें तो स्वयं श्वास प्रश्वास दीर्घ और सूक्ष्म होते होते निरुद्ध हो जाएगा। तीसरा है नासिका अग्रभाग, भ्रकुटी, ब्रह्मरंध्र अथवा अन्य किसी चक्र पर इस भावना से ओम का मानसिक जप करें कि ओ से उसी प्रदेश में श्वास अंदर आ रहा है और अम से बाहर निकल रहा है। चौथा विधि है ब्रह्मरंध्र से ध्यान करते हुए श्वास प्रश्वास की गति में ऐसी भावना करना कि ओ से श्वास मेरुदंड के भीतर सुषुम्ना नाड़ी में होती हुई मूलाधार तक जा रही है और अंश के साथ वहाँ से ब्रह्मरंध्र तक श्वास लौट रही है। साधना पात के सूत्र नंबर बावन में अब प्राणायाम के फलों की चर्चा है। सूत्र नंबर बावन में कहा है, तथा क्षीयते प्रकाशावरणम, अर्थात उस प्राणायाम के अभ्यास से प्रकाश का आवरण विवेक ज्ञान का पर्दा भी क्षीण हो जाता है। विवेक ज्ञान रूपी प्रकाश तम और रजोगुण के कारण अविद्या आदि क्लेशों के मलों से ढका हुआ है। प्राणायाम के अभ्यास से जब यह आवरण क्षीण हो जाता है, तब वह प्रकाश प्रकट होने लगता है। श्री स्वामी पंचशिखाचार्य जी कहते हैं, तमो न परमम प्राणायामात तदो विशुद्धमनालम दीप्ति ज्ञानस्य। प्राणायाम से बढ़कर कोई तप नहीं है। इससे मल धुल जाते हैं और ज्ञान का प्रकाश होता है। उसी प्रकार मनु भगवान भी कहते हैं, दहान्ते धमाय मानानाम धातुनाम ही यथा मलः तथेन्द्रियाणाम दहान्ते दोषः प्राणस्य निग्रहात्। जैसे अग्नि से धोखे हुए स्वर्ण आदि धातुओं के मल नष्ट हो जाते हैं, उसी प्रकार प्राणायाम के करने से इंद्रियों के समस्त मल नष्ट हो जाते हैं। प्राणायाम के दूसरा फल तृतीय सूत्र में 53 में कहते हैं, धारणा सूचा योग्यता मनसा। प्राणायाम के अभ्यास से मन में धारणा की योग्यता भी आ जाती है, यानी उसे चाहे जिस जगह भी साधक चाहता है, अनायास ही अपने मन को वहाँ पर स्थिर कर सकता है। ओम शांति शांति शांति। हरिओम।